नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है SAHITya Jyoti में। आज हम इस वीडियो में मोहन राकेश जी द्वारा रचित वारिस कहानी के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। यह जो कहानी है जो कि मोहन राकेश जी के द्वारा रचित है, इस कहानी में हम अध्यापक के स्नेह, त्याग और बच्चों की जो मनोवैज्ञानिक दशा होती है उसके बारे में जान पाते हैं। यह पाठ मुख्य रूप से शिक्षक और छात्र का जो संबंध है उसके ऊपर ही आधारित है। आइए अब हम इस पाठ के प्रश्न उत्तर को देखते हैं। तो सर्वप्रथम यदि देखें तो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, जिसे हम एमसीक्यू भी कहते हैं। इसके भीतर एक प्रश्न होता है और उसके चार विकल्प होते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक प्रश्न दिया गया है। क्या है पहला प्रश्न? मास्टर जी बच्चों को कितने बजे पढ़ाने के लिए पहुंचते थे? मास्टर जी बच्चों को उनके घर पढ़ाने जाने के जाते थे तो कितने बजे जाते थे, यही प्रश्न है। तो इसका उत्तर देखिए क्या है। यहाँ पर पहले हम विकल्प अगर विकल्प पर एक बार नज़र दौड़ाएं तो देखते हैं कि कुछ कुल चार विकल्प है। पहला है चार बजे, दूसरा है पाँच बजे, तीसरा है तीन बजे और चौथा है एक बजे। तो इसका जो सही उत्तर है वह है तीन बजे। ठीक है, इसका जो सही उत्तर है वो है तीन बजे। मास्टर जी बच्चों को तीन बजे पढ़ाने के लिए पहुंचते थे। यदि दूसरे प्रश्न की तरफ देखें तो देखिए ख नंबर जो हमारा प्रश्न है, मैं घड़ी की ओर किस प्रकार देखता। इसमें भी चार विकल्प हैं। पहला उबकर, दूसरा खींचकर, तीसरा चौंक कर और चौथा उदास कर। तो जब शुरू शुरू में मास्टर जी पढ़ाने जाते थे, बच्चों को उतनी अधिक पढ़ाई में रुचि नहीं रहती थी, इसीलिए वो घड़ी को अक्सर क्या करते थे, उब कर देखते थे, उब जाते थे। ठीक, मास्टर जी आते थे तो समय पर, पर जाने के उनका कोई नियत समय नहीं रहता था। कभी एक घंटे, कभी डेढ़ घंटे, कभी दो घंटे तक मतलब पढ़ा दिया करते थे। इससे बच्चे क्या थे, अक्सर उब जाया करते थे। इसलिए इसका जो सही उत्तर है वो उब कर। आगे के प्रश्न को देखिए, ग नंबर, मास्टर जी चार सप्ताह किस बीमारी में पड़े रहे? तो इसमें भी देखिए कुछ बीमारियों के नाम दिए गए हैं, टाइफाइड, मलेरिया, पीलिया, इनमें से कोई नहीं। ये कुल तीन बीमारियों के नाम दी गई हैं। तो मास्टर जी चार सप्ताह जो है वो टाइफाइड नामक बीमारी से पीड़ित रहे थे, बीमारी के कारण पड़े हुए थे।
आइए अब आगे के प्रश्न को देखते हैं। आगे हमारा जो प्रश्न है वो एक लघुत्तरीय प्रश्न है। तो पहले प्रश्न को देखिए, मास्टर जी के आने पर सीढ़ियों पर क्या होती थी? तो उत्तर देखिए, मास्टर जी के आने पर सीढ़ियों पर खटखट की आवाज़ होती थी। जब वो सीढ़ियों से चढ़कर ऊपर जाते थे तो उसे हमें उसके द्वारा हमें खटखट की आवाज़ सुनाई देती थी। दूसरा प्रश्न देखिए, मास्टर जी बच्चों को कहाँ पढ़ाते थे? मास्टर जी बच्चों को बैठक खाने में पढ़ाते थे। ये तो बहुत ही सरल उत्तर है। तीसरा प्रश्न, बच्चों को किस कक्षा की परीक्षा देनी थी? बच्चों को किस कक्षा की परीक्षा देनी थी? तो उत्तर देखिए, बच्चों को मैट्रिक, मैट्रिक यानी दसवीं, जिसे हम क्लास टेंथ भी बोलते हैं, ठीक है, दसवीं, दसवीं की, दसवीं यानी कि मैट्रिक की परीक्षा देनी थी। आगे के प्रश्न देखते हैं, मास्टर जी कहाँ रहते थे? उत्तर देखिए, मास्टर जी बच्चों के घर से थोड़ी दूरी एक गंदी सी गली में चार रुपए महीने के किराए पर एक कोठरी में रहते थे। ठीक है, तो चार रुपए महीने के किराए पर एक कोठरी में मास्टर जी रहा करते थे, जो कि बच्चों के घर से थोड़ी सी ही दूरी पर थी। पांचवा नंबर प्रश्न देखिए, मास्टर जी की देखभाल के लिए किसे ड्यूटी लगाई गई थी? उत्तर देखिए, मास्टर जी की देखभाल के लिए लड़की के भाई की ड्यूटी लगाई गई थी। ठीक है, आगे का, आगे हम लोग बोधमूलक प्रश्न को देख सकते हैं। देखिए बोधमूलक में पहला प्रश्न, मास्टर जी ने बच्चों को बंगला पढ़ाना क्यों छोड़ दिया? उत्तर देखिए, बच्चों की प्रगति से मास्टर जी बहुत निराश हुए, यानी बच्चे जिस तरीके से बंगला पढ़ रहे थे उससे मास्टर जी को बहुत ही निराशा हुई और इसीलिए उन्होंने बच्चों को बंगला पढ़ाना छोड़ दिया, उन्होंने बंगला पढ़ाना बंद कर दिया। दूसरे प्रश्न को देखिए, मास्टर जी का गला क्यों भर्रा गया? भर्रा गया यानी जब व्यक्ति की ऐसी स्थिति हो जाती है कि वो रोने वाला है लेकिन अपने आंसुओं को रोके हुए है, तो उस स्थिति को हम कहते हैं भर्रा जाना, गला भर्रा जाना। तो क्यों मास्टर जी का गला भर्रा आया था? उत्तर देखिए, बच्चों के पिता ने यह सूची, बच्चों के पिता ने उन्हें, उन्हें यानी मास्टर जी को यह सूचित कर देने के लिए कहा कि जिस दिन अंग्रेजी बी की परीक्षा हो जाएगी उसके बाद मास्टर जी पढ़ाने नहीं आएंगे। बच्चों द्वारा यह खबर सुनकर मास्टर जी का गला भर्रा गया। ठीक है, बच्चे उन्हें बताते हैं कि जब अंग्रेजी की परीक्षा हो जाएगी, अंग्रेजी बी की परीक्षा हो जाएगी, उसके बाद से वे मास्टर जी से नहीं पढ़ेंगे। तो ये बात सुनकर जो है मास्टर जी का गला भर्रा आता है।
आगे का प्रश्न देखिए, मास्टर जी ने कलम देते हुए क्या कहा? उत्तर देखिए, मास्टर जी ने कलम देते हुए बच्चों से कहा कि मुझे तो अब इसकी जरूरत नहीं, तुम इसे अपने पास रखना या फेंक देना। क्योंकि बच्चे जब अच्छे नंबर से उत्तीर्ण हो, बच्चे जब प्रश्न पत्र लाते हैं, मास्टर जी उनसे प्रश्न पूछते हैं और बच्चे जवाब देते हैं, उससे मास्टर जी संतुष्ट होते हैं। और फिर जब जाने लगते हैं तो उन्हें लगता है कि उनका जो कलम है, उनके कलम के सच्चे वारिस ये बच्चे ही हैं, इसीलिए वो उन्हें दे देते हैं और कहते हैं कि अब मुझे तो इसकी ज़रूरत नहीं है, तुम इसे रखना चाहो तो रखो या फिर फेंक दो। ठीक है, आइए आगे का प्रश्न देखिए। मास्टर जी की आंखें क्यों भर गई, भर आई? तो देखिए, मास्टर जी बच्चों से अत्याधिक, अत्याधिक यानी बहुत ज़्यादा, स्नेह, स्नेह यानी प्रेम, प्रेम करते थे। इसलिए जब वे बच्चों को अपनी पुरानी सी कलम देकर वहां से विदा होने लगे तो दिल की पीड़ा, यहाँ पर आंसू होगा, आंसुओं, आ की मात्रा होगी, आंसुओं के रूप में उमड़ पड़ी। उनके मन में जो कष्ट था, दुख था, वो आंसुओं के रूप में बहने लगा। आगे का प्रश्न देखिए, ये पांचवा नंबर प्रश्न है हमारा कि मास्टर जी की चारित्रिक विशेषता बतलानी है। तो देखिए, मास्टर जी में जो महत्वपूर्ण चारित्रिक विशेषता थी वो ये था कि मास्टर जी में स्नेह था और त्याग की भावना एकदम भरी हुई थी। वे बहुत ही स्वाभिमानी व्यक्ति थे। अभाव में भी उनके पास किसी भी चीज़ की कमी रहती थी तो भी वे किसी के सामने हाथ नहीं पसार सकते। उनका खान पान, रहन सहन बहुत ही साधारण था। उनमें संग्रह यानी इकट्ठा करने की भावना और प्रदर्शन यानी दिखावे, दिखावा करना, दूसरों को दिखाने की जो भावना थी वो बिल्कुल ही नहीं थी। ये उनके चरित्र के बहुत ही उत्तम गुण हैं जो हमें उनमें दिखाई पड़ते हैं। ठीक है, आइए आगे देखते हैं। अब देखिए कुछ यथा निर्देश उत्तर देना है। तो पहला क नंबर प्रश्न, मैं आंखों ही आंखों से उसकी खुशामद खुशामद कर लेता। ये एक पंक्ति है और इस पंक्ति में देखिए पहला प्रश्न, प्रस्तुत पंक्ति के लेखक कौन है और इस पंक्ति और यह पंक्ति किस पाठ से उद्धृत है, यानी पंक्ति किस पाठ से ली गई है, ये पंक्ति के लेखक कौन है और यह किस पाठ से ली गई है। तो उत्तर देखिए, इस पंक्ति के लेखक श्री मोहन राकेश जी हैं और यह पंक्ति जो है वो वारिस नामक पाठ से उद्धृत है। वारिस को आप सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में रख दीजिए, जब भी हम पाठ का नाम लिखते हैं उसे सिंगल इन्वर्टेड कॉमा के भीतर लिखते हैं, रखिएगा। इसके बाद दूसरा प्रश्न देखिए, खुशामद का क्या अर्थ है? तो देखिए, खुशामद का अर्थ है किसी की चापलूसी करना अथवा चटुकारिता, यानी किसी को बढ़ चढ़कर तारीफ करना या बोलना जिससे वह व्यक्ति आपके लिए कुछ अच्छा कर दे, तो इसे हम चापलूसी करना या खुशामद करना कहते हैं। तीसरा प्रश्न, कौन किसकी खुशामद करता है और क्यों? उत्तर देखिए, भाई बहन की खुशामद करता है। क्यों भाई बहन की खुशामद यानी कि चापलूसी करता है? क्योंकि मास्टर जी जो थे वो पाँच बजे तक पढ़ाते रहते, तो भाई ऊब कर जो है वो जम्हाइयाँ लेता और घड़ी की तरफ देखता, पर बहन के आंखों के इशारे से यह सब कर, बहन जो थी वो आंखों के इशारे से ये सब करने के लिए मना करती थी। इसी कारण भाई आंखों ही आंखों से उसकी खुशामद करता था। और ये पहली पंक्ति आपने पढ़ी, उसके बाद ये दूसरी पंक्ति है कि उनकी आंखें भर आई थी, उनकी आंखें भर आई थी, ये दूसरी पंक्ति है। और इस पंक्ति पर बेस करके पहला प्रश्न देखिए, इस पंक्ति पर आधारित पहला प्रश्न ये रहा, क नंबर, उनकी शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? उत्तर देखिए, उनकी शब्द का प्रयोग मास्टर जी के लिए किया गया है। ये जो उनकी शब्द है इसका प्रयोग किसके लिए किया गया है? मास्टर जी के लिए। दूसरा प्रश्न देखिए, सांकेतिक व्यक्ति की आंखें क्यों भर आई? यहाँ पर सांकेतिक व्यक्ति यानी किस, जिसके बारे में कहा गया है, तो किसके बारे में कहा गया है? आपको पता ही अच्छी तरीके से कि मास्टर, मास्टर जी के बारे में कहा गया है, है ना। तो देखिए, मास्टर जी के मन में जो था वो बच्चों के प्रति बहुत ही स्नेह यानी ममत्व यानी ममता का भावना था, इसलिए जब वे उनसे विदा होने लगे, दूर जाने लगे, तो उनका दिल जो है वो दर्द से भर उठा, इसीलिए उनकी जो आंखें हैं वो भर आई। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे अब भाषा बोध के कुछ प्रश्न प्रारंभ हो जाते हैं। यदि हम भाषा बोध के प्रश्नों की बात करें तो भाषा बोध में पहला प्रश्न देखिए क्या है, उपसर्ग। ठीक है, उपसर्ग एवं मूल शब्द पृथक करें। ठीक है, पृथक कीजिए। ये जो शब्द है इसमें हमें क्या करना है, उपसर्ग को अलग करना है। आपको पता है उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो शब्दों के आगे लगकर उन्हें एक नया अर्थ प्रदान करते हैं। फिर से बता रही हूँ, ध्यान से सुनिए। उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो शब्दों के आगे लगकर उन्हें नया अर्थ प्रदान करते हैं। तो यहाँ पर ये जो दो शब्द दिए गए हैं, अनिश्चित और दुर्गंध, इनमें हमें क्या करना है, उपसर्ग को अलग करना है। तो देखिए इसको कैसे करते हैं। यहाँ पर आप लिख लीजिए, हेडिंग डालिएगा उपसर्ग और फिर यहाँ पर डालिएगा मूल शब्द। अब हमें इसे पृथक यानी अलग करना है। तो उपसर्ग में जो इस ये जो अनिश्चित शब्द है इसमें उपसर्ग कौन सा है, उपसर्ग ध्यान रखिएगा हमें से आगे लगता है। तो इसमें देखिए अनिश्चित में अ उपसर्ग है और हमारा मूल शब्द जो है वो निश्चित है। ठीक है, निश्चित, सही है। अब इसके बाद जो हमारा दूसरा शब्द है वो है आपका दुर्गंध। दुर्गंध के भीतर दू शब्द जो है, दुह जिसको हम कह सकते हैं, इस तरह कुछ लिख सकते हैं इसे हम। ठीक है, और मूल शब्द जो है वो है गंध। ठीक है, ये ये जो है उपसर्ग है और ये हमारा मूल शब्द, ये हमने पृथक कर लिया। आइए अब देखिए प्रत्यय पृथक करने के लिए कहा जा रहा है। प्रत्यय हमेशा जो है वो पीछे लगता है, जैसे उपसर्ग आगे लगता है, प्रत्यय पीछे लगता है। तो पहला शब्द जो है वो है सीढ़ियों। सीढ़ियों में आपको क्या करना होगा, आपका शब्द कौन सा है, सीढ़ी, और प्रत्यय कौन सा है, यो। ठीक है, इसी तरीके से किताब, और इसमें प्रत्यय कौन सा है, किताबें। इसी तरीके से खुशी में खुश, और प्रत्यय कौन सा है, ई। उत्सुकता में उत्सुक, और प्रत्यय कौन सा है, ता। ध्यान रखिएगा ये वाला प्रत्यय है, प्रत्यय, और ये हमारा मूल शब्द। उपसर्ग आगे लगता है और प्रत्यय पीछे लगता है। इसके बाद अगर हम विलोम शब्द की बात करें तो विलोम शब्द तो बहुत ही इजी है, निश्चित का आप खुद भी कर सकते हैं, अनिश्चित, और इसके बाद निराशा का अनिराशा, ठीक है, या फिर आशा कर सकते हैं, निराशा का निराशा का आशा। माफ कीजिएगा मैंने अनिराशा बोल दिया था जो कि गलत है, ठीक है, अनिराशा नहीं होगा, निराशा का आशा। अब देखिए इसके बाद निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखकर वाक्य में उनका प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पर कुछ मुहावरे दिए गए हैं, आप देख सकते हैं, इनका हमें क्या करना है, अर्थ लिखना है और वाक्य में प्रयोग करना है। तो चलिए देखते हैं, मैं आपको इनका अर्थ बता देती हूँ, वाक्य में आप स्वयं प्रयोग कर लीजिएगा, क्योंकि वाक्य प्रयोग करना आपको आना चाहिए जो कि सही होगा। आइए देखते हैं, आंखों ही आंखों में खुशामद करना, यानी कि क्या करना आपको, आंखों ही आंखों में खुशामद करने का मतलब होता है बिना बोले संकेत से चापलूसी करना। लिख लेते हैं आइए, बिना बोले संकेत से चापलूसी करना, ठीक है। तो आंखों ही आंखों में खुशामद का मतलब होता है बिना बोले आंखों में चापलूसी, बिना बोले संकेत से चापलूसी करना। इसका अगर हमें वाक्य प्रयोग करना है तो हम क्या लिख सकते हैं कि भाई ने आंखों ही आंखों में बहन से खुशामद की, ठीक है। जब हम वाक्य प्रयोग करेंगे तो उसमें हम मुहावरे का प्रयोग करेंगे, अर्थ का नहीं।
इसके बाद अगर हम दूसरे मुहावरे की बात करें, डरी हुई नज़र से देखना। डरी हुई नज़र से देखने का मतलब होता है भयभीत होकर देखना, भयभीत होकर देखना। बच्चों ने मास्टर जी को डरी हुई नज़र से देखा, ये हम वाक्य बना सकते हैं। इसी तरीके से अगर, अगर आ, हमारा जो तीसरा है दिल उछलना, दिल उछलना का क्या हो सकता है? प्रसन्न होना, प्रसन्न होना। आंख लगना का, आंख लगने का अर्थ क्या होता है? आंख लगना यानी ध्यान से भटकना या फिर ध्यान से विचरना, ध्यान से विचरना। सिर पर, सिर पर यानी सिर पर हाथ फेरना, ये एक साथ शब्द है, सिर पर हाथ फेरना। माफ कीजिएगा, यहाँ पर होगा सिर पर हाथ फेरना, ये एक शब्द है, सिर पर हाथ फेरना यानी प्रेम से क्या करना, प्यार से पुचकारना, प्रेम से पुचकारना, ठीक है, प्यार से पुचकारना, ठीक है। इसके बाद शब्द है दिमाग फटना। दिमाग फटने का मतलब होता है असुविधा महसूस करना, असुविधा महसूस करना। इसका हम वाक्य प्रयोग क्या बना सकते हैं? गणित के सवाल बनाते बनाते मेरा दिमाग फटने लगा। कई बार ऐसा होता है ना, गणित का सवाल बहुत ही कठिन होता है, कुछ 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 सवाल इतने कठिन होते हैं कि कितना भी बनाने का प्रयास कर रहे हैं बन ही नहीं रहे हैं, तो ऐसा लगता है कि दिमाग फटने लगा है। तो आप वाक्य क्या बना सकते हैं कि गणित का सवाल हल करते करते मेरा दिमाग फटने लगा। तो इस तरह के कुछ वाक्य आप बना सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम अगले शब्द को देखें, दम साधना। दम साधना का मतलब होता है आपका आराम करना, आराम करना। तो इसका हम क्या वाक्य बना सकते हैं? जब तक मैं परीक्षा में पास नहीं हो जाऊंगा तब तक दम नहीं साधूंगा, ठीक है, यानी आराम नहीं करूंगा। इस तरीके से आप वाक्य बना सकते हैं। आप वाक्य स्वयं बनाएं, इससे आप सीखेंगे। इसके बाद देखिए पांचवा नंबर, इस पाठ में वंडरफुल, देखिए ट्यूशन जैसे अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग किया गया है। जब आप पाठ को पढ़ेंगे तो उसमें आपको वंडरफुल, ट्यूशन जैसे कुछ शब्द देखने को मिलेंगे। तो पाठ में आए अन्य अंग्रेजी के शब्दों को चुनिए और उनका अर्थ लिखिए। तो हम कुछ इस तरह के शब्दों को लिख सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए, जैसे अगर हम वंडरफुल शब्द को ही ले लें, ठीक है, अगर हम वंडरफुल शब्द को ही लिख लें तो इसका मतलब होता है अद्भुत, ठीक है, अद्भुत। और अगर अब हम जो है, अगर हम मैट्रिक ले लें, ठीक है, मैट्रिक, मैट्रिक का मतलब होता है दसवीं की परीक्षा, दसवीं की परीक्षा, ठीक है। इसके बाद अगर हम कोई शब्द ले लें, मान लीजिए परीक्षा लिख दूं मैं यहाँ पे, अगर हम मान लीजिए कोई शब्द ले लें जैसे कि पेपर, कागज। इसके बाद अगर हम शब्द ले लें पेन, पेपर एंड पेन, तो कलम। ऐसे बहुत सारे शब्द हैं, यहाँ पर मैंने आपको कुछ शब्दों के उदाहरण दे दिए हैं। तो इसी के साथ इस पाठ में आए हुए जो भी प्रश्न उत्तर है उसे हम लोगों ने हल कर लिया है। आशा है कि यह वीडियो आप लोगों के लिए उपयोगी होगी, आप इससे निश्चित तौर पर लाभान्वित होंगे, आपको अवश्य इससे फायदा होगा। और अब तक जो वीडियो बाकी रह गए हैं पाठ के, जैसे कि कामचोर हो गए या फिर पापा खो गए, उनके वीडियो भी जल्द से जल्द मैं लाने का प्रयास करूंगी। तो अगर ये पाठ आपके लिए लाभदायक रहा है, इससे आपको आपकी पढ़ाई में कोई मदद मिली है, तो इस चैनल को जरूर लाइक, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और लाइक करना तो बिल्कुल ना, भी ना भूलें, ठीक है। इसी के साथ धन्यवाद।